हेलो एब्रीवान वेल्कम टू तरुनायस अक्याडमी डिसाइट सौम्या स्वागत करते हैं आप सभी का तरुनायस अक्याडमी पे जी हाँ प्रियंका गांधी का एक बड़ा डिब्यू होने जा रहा है फाइनली इलेक्शन डिब्यू जो है प्रियंका गांधी कर रही है आप यहाँ पे देख सकते हैं तस्वीरों में राहूल गांधी की बहन है प्रियंका गांधी अक्सर आपने इनको इलेक्शन रैलीज में अपने भाई राहूल गांधी को सपोर्ट करते हुए और इसके पहले अपनी म गांधी ने खुद इलेक्शन नहीं लड़े थे और इसी लिए अब जो है फाइनली फाइनली वह पल आ चुका है मौमिंट आ चुका है जब प्रियांका गांधी का बिग बिग पॉलिटिकल डेब्यू होने जा रहा है बात है कौन सी इलेक्शन लड़ने वाली है कहां से इले वीडियो में डिसकस करते हैं और इनके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी ले लेंगे तो प्रियांका गांधी पूरा नाम प्रियांका गांधी वाड्रा क्यूंकि रॉबर्ट वाड्रा से इन्होंने शादी करी और कुल मिलाके फाइनली वायनाद वायनाद से वायनाद से जो कि इन्होंने अपना नामंकन भड़ चुकी है अब बात है कि वायनाद केरला में गड़ माना जाता है कॉंग्रेस पार्टी का राहुल गांधी अभी हाल फिल हाल में दो जगा यानि की वायनाद से और राय बरेली से उन्होंने चुनाव लड़ा पहले इन्फैक्ट गड़ माना जाता है बहुत समय लगातार कॉंग्रेस जो है वायनाद की सीच से वायनाद जो की एक जगह है केरला में वहां से जो है गांधी परिवार जीता आ रहा है या यूं कहिए वायनाद में कॉंग्रेस का पर्चम काफी दशकों तक लहरा रहा है अब वही से ही सोनिया गांधी ने नामंकन भर दिया अब प्रयांका गांधी जो है वो इलेक्टोरल डेब्यू करने जा रही है ये बात अब मैंने आपको बता दी है किस पार्टी से तो ओविसली कॉंग्रेस पार्टी से और क्यों क्योंकि गांधी परिवार का एक मेजर हि कि सोनिया गांधी काफी कह सकते हैं कि डिके तक कॉंग्रेस पार्टी की कमान को उन्होंने अकेले इंडिविज्वली समहाला और बतौर लेडी गांधी परिवार की बहुत स्ट्रॉंग पॉलिटिकल लेडी के रूप में सोनिया गांधी की छवी को हम देखते हैं और अब उस उसी चवी को उसी पदचिन्नों पर चलने के लिए उनकी बेटी प्रयंका गांधी भी तयार हो चुकी है प्रयंका गांधी ने अपना मेगा रोड शो केरला में निकाला क्यूं क्यूंकि वायनात की सीट से उन्होंने वायनात जो केरला में है वहीं से ही उन्होंने नामंकन भरा है तो वहीं पर उन्होंने जो है मेगा रोड शो भी कंड़क्ट किया मेगा रोड शो में काफी जो है एक तरीके से भीड उमड परी या यू कहिए कि लोग काफी जादा पॉजिटिव नजर आए खुश नजर आए प्रयांका गांधी के इस निर्ने से उन्होंने कहा दे जो है एलेक्शन लड़ती हुई वो नजर आएंगी आज की टॉप मोस्ट खबर है आप यहाँ पर देख सकते हैं वायनाद बाइपोल प्रयांका गांधी फाइल्स नॉमिनेशन फॉर इलेक्टोरल डेब्यू प्रयांका गांधी होल्स मेगा रोड शो मेगा रोड शो इन आफ्र फाइलिग फ़र नॉमिनेशन फोर बाइब पोल्स यहां पर देखिए प्रयांका गांधी फेसस एक्सिदेंटल पलटेशन वेटेरंट कम्यूनिस्ट इन बोल डेब्यू चैन। गांधी एलेक्टोरल डेब्यू फ्रॉम वायनाद रिवाइव दॉ क्रॉग्रेस काफी जादा खुश है और काफी जादा सपोर्ट इने मिल रहा है अब मैं ये कितने समय से कॉंग्रेस पार्टी को सपोर्ट करती आ रही है कितने समय से चुनाव रैली में जो है हिस्सा लेती आ रही है तो इन्होंने कहा लगबक 35 सालों से ये कॉंग्रेस पार्टी को सपोर् कभी अपनी मदर सोनिया गांधी को सपोर्ट करती हैं तो कभी जो है कॉंग्रेस पार्टी के मुख्य लीडर्स को सपोर्ट करती हुई नजर आती है तो 35 सालों से इन्हों ने कहा अपने फादर राजीव गांधी को भी इन्होंने इलेक्शन रैली में जो है काफी जमके क्याम तो शोरों से अपने फादर के लिए क्यामपेणिंग यानि की इलेक्शन क्यामपेणिंग में हिस्सा लिया था मतलब 17 साल की उमर से ही इन्होंने लगतार सपोर्ट दिया है लगतार अपनी सेवा के तौर पे कॉंग्रेस पार्टी को जो है दी है 35 साल हो गए इनको वो सेव देते देते और अब जाके इन्होंने जो है फाइनली इलेक्शन डेब्यू जो है कर रही है तो यहां पे आप देख सकते हैं यह चीज बट अब जानते हैं आखिरकार प्रियांका गांधी के बारे में कौन है यह और क्या कुछ इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है किस 12 जन्वरी 1972 को हुआ एक भारतिय पॉलिटेशन साथी साथ जन्रल सेकरेटरी भी है और इंडिया कॉंग्रेस कमेटी यानि की AICC की यही नहीं बेटी है फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया राजीव गांधी और सोनिया गांधी की सिस्टर है राहुल गांधी की औ पर ग्रांड डॉर्टर है इंडरा गांधी और फिरोज गांधी की मेकिंग हर अमेंबर प्रोमिनेंट मेंबर ऑफ नहरू गांधी फैमिली देन इनके ग्रेट ग्रांड फादर जवाहरलाल नहरू है तो आप समझ सकते हैं कितना स्ट्रॉंग पॉलिटिकल कनेक्ट जो है यह बिलॉंग करती है गांधी इस दा कॉंग्रेस कंडिडेट फॉर वायनाद लोग सभा बाइपोल इलेक्शन तो फाइनली वायनाद की सीट से जो चुनाब लड रही है वो प्रयाम का गांधी वाडरा है और यह बात जो है तै हो चुकी है अब इनकी एजुकेशनल क्वा isqu kabreak स्कूल जो कि दिली में है वहां से इन्होंने अपनी skool जो है वो समाप्त करी उसके बाद इन्होंने बैचलर की डिग्री साइकॉलोजी में डेहली यूंवर्सितИ से प्रात करी उसके बाद स्टोलीज कॉन चलम सा जीजेस आन्मРЕ कालिज से प्राप्त करी उसके बाद Master की डिग्री Buddhist Studies में 2010 में इन्होंने प्राप्त करी 1997 में गांधी यानि की प्रयंका गांधी ने शादी कर ली किसे Robert Vardra से जो की एक Indian businessman Delhi-based businessman है अब इनके हाल फिलहाल दो बच्चे भी है यानि की इन दोनों कपल के जो है इन कपल के जो है दो बच्चे भी है और यह Rajiv Gandhi Foundation की major trustee भी है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है इनके husband और यह है प्रयंका गांधी इनके husband का नाम है Robert Vardra थोड़ा सा Robert Vardra के बारे में जा रहेंगे क्योंकि वो एक major कारण है जिसकी वज़े से प्रयंका गांधी पहले election debut नहीं कर पाई माना यह जाता है कि प्रयंका गांधी बहुत समय पहले ही elections यानि की चुनाफ में आ जाती बट जब जब वो कोशिश करती थी election debut करने की तब तब जो है जो opposition parties होती थी वो उनके husband का नाम उचाल देती थी यानि की Robert Wardra का नाम उचाल देती जिससे की उनकी चवी भी खराब हो जाती थी अब दरसल इनके husband के नाम से जो है ऐसा क्या जुड़ा हुआ है दरसल बात यह है इनके husband के उपर काफी serious corruption के matters चल रही है जो की opposition party आए दिन allegations जो है इनके husband पर लगाती है और corruption के वो matter बेहत जादा serious और गंभीर है तो इसी कारण वर्ष जो है प्रियांका गांधी अब तक आपने देखा कि election debut क्यों नहीं कर पाई अब इसके बाद हम चर्चा करेंगे कि प्रियांका गांधी ने अब opposition leaders के द्वारा जो net worth इनके द्वारा बताई गई जब नामांकन भरते हैं तो उसमें हर एक person को जो की नामांकन भर रहा है उसे अपनी exact net worth बतानी होती है तो प्रियांका गांधी ने अपनी net worth बारा करोड रुपे बताई जिसमें उनके कहा एक करोड उनके पास सोना है पांच करोड का घर है और जो है तमाम बाते बताई बट opposition parties का कहना है कि ये जो है सरासर fake है अब इनके husband की net worth कितनी है तो माना जाता है इनके husband की 66 करोड net worth है जबकि प्रियांका गांधी की 12 करोड net worth है इन्होंने नामांकन में जो फाइल करी है अब इसी से आप समझ सकते हैं यहाँ पे opposition के दुआरा फिर से तलवार उठाई जाए तलवार इन दसेंस फिर से जो है एक तरीके से dispatch चालू हो गई है कि भई यह जो इन्होंने net worth बताई है वो सही नहीं है और जो इनके husband है उन पे serious corruption charges है दरसल बाना जाता है कि इनके husband ने जो है गांधी परिवार के साथ जो इनके link थे उनको गलत तरेके से इस्तमाल करके serious corruption जो है वो किया है अब यह कहां तक सही है कहां तक गलत है अभी जो है यह तो बिल्कुल भी अभी सामने नहीं आया है तो इसके उपर ना ही मैं बात करूंगी क्योंकि कुछ official नहीं है और ना ही जादा हम लोग चर्चा करेंगे बट यह allegations है जो की Robert Barter के उप उपर लगाए जाते हैं अब अगर बात की जाए यह जो पूरा चवी है दरसल यही चवी थी जो प्रयांका गांधी को चुनाव कंड़क करने से रोक रही थी क्योंकि जब जब यह आने की कोशिश करती तब तब इनके उपर जो है कुल में लाके यह सारी बाते इन सारी बा तब बड़ा डेब्यू, जब आशा यह करते है कि यह डेब्यू जो है शानदार जीत इनके के लिए लेकर आए और खुशहाली लेकर आए पूरी कॉंग्रेस पार्टि के लिए साठी साथ इनकी फैमिली के लिए और यह जीत काफी ज़ादा इनके लिए यादगार हो So, अभी इस वीडियो में इतना ही I hope सारे discussion हमने यहाँ पे कर लिये हैं Thank you so very much Have a nice day Bye-bye, take care, good luck, God bless And may God look over you और ध्यान रखेगा सारी वीडियोस को update करते रहिएगा साथी साथ Hindu newspaper को पढ़ते रहिएगा और Zero to Hero series को बिल्कुल भी miss मत करियेगा हर एक चीज का अपना significance और importance है, revise करते रहिए क्योंकि revision ही important है Thank you so much and bye everyone